Hello and welcome to gradeupstudy.com तो आज हम next 21 word substitution compute करते हैं और आज है हमारा one word substitution का part 10 तो आज के इस lecture के बाद आपके 200 complete one word substitution हो जाएंगे ठीक है और शुरू करने से पहले मैं इतना मान के चल रहा हूँ कि जितने भी आज तक आपको पढ़ाए हैं वो आप सासाथ में याद भी कर रहे होँगे ठीक है अगर नहीं कर रहे हैं तो सासाथ में याद कर लीजिएगा नहीं तो बाद में problem हो जाएगी ओके चलिए शुरू करते हैं तो आज का हमारा पहला one word है anecdote A-N-E-C-D-O-T-E तो anecdote मतलब short amusing story about some real person or event किसी वास्थिक व्यक्ति या घटना के वारे में एक कहानी को हम बोलेंगे anecdote अब जैसे कि ये movie है संजू तो ये संजदात के ओपर बनाई गई है तो ये एक real person है तो किसी real person या फिर किसी real event पर को ये कहानी बताना तो उसको हम बोलेंगे anecdote अब देखो जैसे कि The Mountain Man, दशर्थमाजी तो उनकी ये movie जो है वो एक घटना पर बनाई गई है एक real event पर बनाई गई है जिसमें उन्होंने एक पहाड को तोड़ के बीच से एक रास्ता बनाया था तो ये एक real event है तो short I am using story about some real person और event इसको हम बोलेंगे anecdote ओके चलिए नेक्स चलते हैं Next है anonymous anonymous मतलब A book or a work of art whose author is not known एक किताब या एक कला जिसके लेखर का पता नहीं है उसको हम बोलेंगे anonymous anonymous का मतलब होता है गुम नाम क्या मतलब होता है जिसका नाम reveal नहीं किया जाता है तो उसको हम बोलेंगे anonymous चलिए नेक्स चलते हैं Next है antagonist one that oppose others एक जो दूसरे का विरोध करता है उसको हम बोलेंगे antagonist अब देखो इसको आप इस तरह से समझ सकते हैं जैसी कि ये हैं हमारी लोकसभा यहाँ में बैठे हुए है BJP वाले यहाँ में बैठे हुए Congress वाले Indian National Congress और यह जो पार्टी है यह एक दूसरे का oppose करती है एक दूसरे के कामों का विरोध करती है है ना तो हम यहाँ में बोल सकते हैं antagonist one that oppose others एक जो दूसरे का विरोध करता है उसको हम बोलेंगे antagonist समझ गए चलिए next चलते हैं next है aphasia क्या है aphasia laws of ability to understand समझने की एक शमता न होना उसको हम बोलेंगे aphasia देखो aphasia एक बिमारी है तिक है जिसमें आपकी समझने की एक शमता धीरे धीरे कम हो जाती है तो aphasia क्या होता है laws of ability to understand समझने की एक शमता न होना उसको हम बोलेंगे aphasia ओके चलिए next aquatic aquatic मतलब animals which live in water जानवर जो पानी में रहते हैं उनको हम बोलेंगे aquatic और मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि ऐसे जानवर जो की पानी में भी और जमीन पर भी रहते हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं सारे के सारे मुझे आज कमेंट करेंगे चलिए तो aquatic क्या होता है animals which live in water जो पानी में रहते हैं उनको हम बोलते है aquatic ठीक है चलिए next है assassination assassination क्या होता है killing or murder for political reason किसी का murder करना for political reason से तो उसको हम बोलेंगे assassination ठीक है राजनिती कारण से किसी की हत्या करना तो उसको हम बोलेंगे assassination ठीक है चलिए next चलते हैं next है autocracy तो देखो जितने भी मैंने आपको crazy वाले जो one word पढ़ाए हैं उन सभी में government की बात चलती है कि वो जो government है वो किसके द्वारा चलाई आती है ठीक है तो crazy वाले जो सारे के सारे में आपको पढ़ाए हैं उनको आप याद करे ना चितरह से exam में पूछे आते हैं ठीक है तो यहाँ पे क्या है autocracy autocracy मतलब government by one person उसको हम बोलेंगे autocracy एक व्यक्ति द्वारा सरकार चलाना उसको हम बोलेंगे autocracy ठीक है जैसे कि Hitler था तो Hitler एक single person था जो कि पूरे के पूरे देश को चलाता था ठीक है तो उस पूरे के पूरे देश की जो government थी वो एक single person कंट्रोल कर रहा था तो उस type की government को हम बोल सकते है autocracy तो हमारे इंडिया में कौन सी crazy चल रही है तो कौन सी चल रही है democracy चल रही है जिसमें जिसमें जो government है वो directly और indirectly भारत के लोगों द्वारा बनाई गई है तो हमारे इंडिया में क्या है democracy चलिए autocracy मतलब एक government by one person is called autocracy चलिए नेक्स चलते हैं तो नेक्स है avaracious तो avaracious का मतलब होता है one who is greedy greedy मतलब लालची तो ऐसा person जो की लालची है तो उसको हम बोल सकते हैं avaracious ठीक है तो यह काफी आसान था इसको आप आप याद कर लोगे नेक्स चलते हैं a wide curve of the shore is called bay समुंदर का एक हिस्सा अब देखो यह सारा का सारा समुंदर है ठीक है यह सारा का सारा देखो समुंदर ही है ठीक है तो समुंदर का एक हिस्सा जो किनारे से घिरा हुआ है अब देखो यह एक किनारा है तो ये सारा का सारा घिरा हुआ है ठीक है घिरा हुआ है न कर्व बन रही है न तो ये एक पहचान होती है किसी खाड़ी की या फिर बे की ठीक है तो बे का मतलब A part of the sea या फिर lake enclosed by a wide curve of the shore ठीक है तो ये आपको याद रखना है याद क्या रखना है यहाँ से ही ये clear हो जा रहा है ठीक है तो आपको याद रहेगा चलिए नेक्स चलते हैं नेक्स है बीच तो बीच सभी को पता ही होगा A stretch of land stones along the edge of the sea या feet lake ठीक है तो ये बताने के जरूरत नहीं है आपको यहाँ पर देख सकते हैं तो बीच आपको पता होगा चलिए next चलते है next है bellicose तो bellicose मतलब a person who is found of fighting एक ऐसा व्यक्ति जो लड़ाई का शुकीन हो उसको हम बोलेंगे bellicose ठीक है एक ऐसा व्यक्ति जिसको लड़ाई करने में मज़ा आता है बेशक तीन चाथा पड़ खा क्या आता हो ठीक है तो ऐसे व्यक्ति को हम बोल सकते हैं bellicose चलिए next चलते है next है bellicose तो bellicose मतलब engaged in war या फिर fight जो यूद या लड़ाई में वियसर आता है उसको हम बोलेंगे bellicose rent चलिए next चलते है next है benefactor क्या है benefactor one who gives financial help to a school और hospital इसको हम बोलेंगे benefactor तो हिंदी में हम बोल सकते हैं कि जो एक school या फिर अस्पताल अधी को बित्ती मदद करता है उसको हम बोलेंगे benefactor तो हमारे दोनिये में काफी सारे ऐसे लोग मजूद है जो इस तरह की help करते हैं ठीक है जैसे कि सर रतन टाटा तो ये काफी help करते हैं काफी दान देते हैं तो ये आपके लिए एक example है benefactor मतलब one who gives financial help to a school और hospital तो इनके रिलेटर में आपको एक story सुनाता हूँ कि जब मुंबई हमला हुआ था और ताज होटल को नुकसान पहुँचाया गया था तो उस time पे जितना भी नुकसान हुआ था जो कि इनकी company में काम करते थे ठीक है तो इनोंने हर एक व्यक्ति को financially help की और अजीवन salary उनके परिवाब वालों को दी और साथ में एक और एक doctor lifetime के लिए था और उनके बच्चों की education marriage में जो खर्चा आएगा सार का सारा रतन टाटाजी उठाएंगे तो इस तरह से इनोंने help की थी तो ऐसे लोगों को हम बोल सकते हैं ये एक benefactor है ठीक है one who gives financial help to a school और hospital ओके चलिए next है monogamy अब देखो gammy का मतलब क्या होता है जहां पर भी आपको gammy दिख जाए तो इसका सीधा मतलब होता है marriage ठीक है तो monogamy mono मतलब single mono का मतलब होता है single तो married to one person at a time तो इसको हम बोलेंगे monogamy एक समय में एक विक्ति से शादी करना उसको हम बोलेंगे monogamy तो यहां से ही यह clear हो जा रहा है चलिए next चलते है next है by gammy फिर से gammy मतलब शादी की बात होगी वो यहां पर लगा गया है by by मतलब 2 ठीक है तो one who marries a second wife or husband तो उसको हम बोलेंगे by gammy इसका सीधा मतलब है कि जो दूसरी शादी करता है उसको हम बोलेंगे by gammy ओके next चलते है next है polygammy फिर से gammy आ गया अब polygammy का मतलब क्या होता है ए person who has more than one wife या फिर husband at the same time उसको हम बोलेंगे polygammy तो confused नहीं होना है अगर लिखा होगा by gammy by gammy मतलब 2 तो जिसकी दो शादियां हुई हो ठीक है और यहां पर कहए polygammy जिसकी एक से अधिक ठीक है दो और एक से अधिक में difference है एक से अधिक मतलब 5 भी हो सकती है 6 भी हो सकती है 10 भी हो सकती है या फिर 100 भी हो सकती है लेकिन बाए में आपके सिर्फ और सिर्फ दो ही होंगी ठीक है तो यह आपको difference याद अखना है तो polygamy मतलब एक व्यक्ति जिसके पास एक ही समय में एक से अधिक पतनी या फिर पती है उसको हम बोलेंगे polygamy, ओके, चलिए, next चलते हैं, next है endogamy, endogamy, endo मतलब होता है अंदर, अब किसके अंदर, अपनी community के अंदर, ठीक है, तो यहां से ही ये clear हो जा रहा है, तो endogamy मतलब marrying only within the limit of a local community, तो इसको हम बोलेंगे endogamy, एक स्थानिय समुदाय की सीमा के भीतर ही शाद a community, तो एक समुदाय के बाहर शादी करना, उसको हम बोलेंगे exogamy, ठीक है, तो यहां पे आपको कोई भी confusion नहीं होने चाहिए, endogamy मतलब जो अपनी community में शादी करता है, और exogamy मतलब जो अपनी community से बाहर शादी करता है, तो उसको हम बोलेंगे exogamy, ठीक है, चलिए, next चलत होते हैं, तो आज का हमारा last one word हम करेंगे, तो यह क्या है, polyandry, तो polyandry मतलब woman has more than one husband, तो इसको हम बोलेंगे polyandry, देखो polygammy और polyandry में difference क्या है, यह मैं आपको बताता हूँ, gammy का मतलब होता है शादी, ठीक है, शादी में बात होगी wife और husband की, ठीक है, लेकिन polyandry में सिर् लेकिन polyandry मतलब ऐसी woman जिसका एक ही समय में एक से जैदा husband हो, उसको हम बोलेंगे polyandry, तो दोनों में difference यही है, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे gammy था और यहाँ पे andry है, gammy मतलब शादी, शादी में wife और husband दोनों होते हैं, तो यहाँ पे andry मतलब woman की बात की जा रही है, ऐ ऐसी woman जिसकी एक ही समय में एक से ज्यादा husband हो, उसको हम बोलेंगे polyandry, ठीक है, और एक बात और, by का मतलब होता है two, ठीक है, mono का मतलब होता है single, one, ठीक है, और poly का मतलब होता है एक से जैदा, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है, confused नहीं होना यहाँ पे, तो आज के one word आपके यहीं पिसमाप्त होते हैं, I hope आपको वीडियो अच्छे लगी होगी, तो इस वीडियो को सबसे पहले आप एक like जरूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे इससे motivation मिलती है, जिससे मैं आपके लिए daily videos लाता रहता हूं, ठीक है, आप हमारे website पे visit कर सकते है, जिसका link है gradeupstud ठीक है, या फिर आप directly search कर सकते है gradeupstudy, वहाँ पे आपको हमारा logo मिल जाएगा, आप हमारे साथ facebook भर भी आ सकते हैं, जिसका link है facebook.com slash gradeupstudy और instagram पे सारे के सारे आ जाएगे, क्योंकि हम यहाँ पे extra questions discuss करते रहते हैं, ठीक है, और इन तेनों का link आपको हमारे इस video के description में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से directly click करके यहाँ पे पहुंच सकते हैं, तो मिलते हैं next video में, तब तके लिए, जाए हिंद।